इस वीडियो में देखेंगे, ill-conditioned और unstable problem और will condition और stable problem क्या होता है पहले समाझते हैं, ill-condition किसको बोलेंगे, ill-condition यानि कि हम data में अगर थोरा सा changes करते हैं और result में बहुत बड़ा बदलाव आ जाता है, उसको हम बोलेंगे ill-condition, just इसके विप्रित होता है, will-condition will-condition किसको बोलेंगे, अगर data में हम थोरा सा changes करते हैं, और result में भी थोरा सा change होता है तो हम उसको बोलेंगे will-condition और stable problem, तो question दिया हुआ, question से समझते हैं कि कैसे, समझेंगे ill-condition है या फिर will-condition यह linear equation दिया हुआ है, यहाँ पर, इसमें चेक करना है कि यह ill-condition है या नहीं, will-condition नहीं पूछा, फिर वहाँ आपको will-condition में साथे साथ बता दें, क्योंकि दोनों एक ही topic से related था, इसलिए चेक करते हैं, हम क्या बताए थे, ill-condition में, ill-condition में बताता है, अगर डाटा में थोरा सा changing करेंगे, तो result में भी थोरा सा changing आएगा, तब हो जाएगा, will-condition अगर बहुत परावदला होता है, तो होगा, कौन सा, ill-condition या फिर उसको बोल सकते, unstable problem, देखते हैं, पिले इसका solution निकाल के देखते हैं, solution अगर इसका आप करते हैं, तो X का value आएगा, and Y का value आएगा, इसका हम बोल सकते हैं, unique solution होगा, लिख सकते हैं, it has, unique solution, अब unique solution इसका कैसे होगा, तो आप लोग जब equation पढ़े होंगे, previous class में, उसमें आप देखे होंगे कि कोई linear equation का तीन solution होता है, कुन-कुन होता, पहला होता unique solution, दुसरा no solution, तिसरा होता infinite solution, unique solution मतलब क्या, इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही value होगा, तो इसका यहीं भी लोग चेक करके देख लेते हैं, value सही है कि ने, अगर Y का value हम 0 put करते हैं, फर्स्ट equation में, यह equation फर्स्ट है, और यह equation second है, अगर फर्स्ट में हम Y का value 0 put करते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, यह total multiply होकि 0 हो जाएगा, और X इधर को नाम है है, उधर जाएगा, तो वो, इसका जो coefficient है, वो भाग में जाएगा, अब देख लिए इसका इंसर क्या है, यह का गया, X का value, यहनि कि solution मेरा ठीक है, यह दोनों value हम निकाले है, यह value ठीक है, यह value ठीक है, यह unique solution है, उसका यह value fix है, अब check करेंगे, कि ill condition है या नहीं, ill condition है नहीं है, चेक करने के लिए, सबस्पेले क्या बोलेते हैं, कि हम data में थोड़ा से changing करते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं, 6, 7 है, अगर 7 को हम 6 कर देख रहे हैं, थोड़ा सा changing होगा, equation उसके बाद मेरा क्या हो जाएगा, देख लेते हैं, दूसरे equation में हम कुछ change नहीं कर रहे हैं, दूसरा equation जो है हम वहीं लिख दे रहे हैं, इसमें बस यहाँ पर changing किया है, अब क्या करते हैं, दोनों को subtract कर देते हैं, मैंनस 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 पलस था तो मैंनस दे दिए, इसमें subtract कर यहाँ 2x है, 1x उसमें subtract हो रहा है, तो 1x बच्चेगा यहाँ पर, 1x और इसमें से यह घट कि क्या आ जाएगा, तीन 3 है तो 0.333 और यहाँ पर 1.00 आ जाएगा, अब उसको सेट कर देते हैं, तो 1.00 x इसी साइड रखते हैं x को, पहले से 1 है वहाँ पर, और यह जाएगा तो, और x का इदर को efficient multiply में उधजा का division और एक से divide देंगे तो को फरक परने वाला नहीं है, अब देखिए, यहाँ पर 1 में से subtract हो रहा है y का coefficient, अगर y का value हम कुछ भी दे, एक दे, दो दे, तीन दे, हमेशा क्या होगा, कि यह multiply होगी, एक से कम ही हमेशा answer आएगा, x का जो भीलू होगा, वो हमेशा x से कम ही आएगा, लेकिन हम x का यहाँ भीलू क्या निकाल ले है, तो क्या matching कर रहा है, नहीं, हमेशा ज्यादा का difference लिया आ रहा है, ज्यादा का difference आ रहा है, इसलिए इसको हम कहेंगे, क्या, इसलिए ill condition है, अगर कम का difference आता है, इसको हम बोल सकते थे, यह will condition है, बस यही समयना थे, यहाँ लिख सकते हैं, दस, it is ill condition, बस तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स वीडियो में दुसरा टापिक देखेंगे, थैंक्यू,